इस वीडियो में लोगा ने ये बात करनी है कि स्कॉलर्शिप फाइंड कैसे करनी है हम इस सेक्शन को तीन पार्ट्स में डिवाइड किया ताकि एजिली सुनने वालों के लिए भी जो कैनिडेट्स हैं और जो विलिंग है पिएजडी स्कॉलर्शिप के लिए जरनल स्कॉलर् स्कॉलर्शिप कैसे है मेरा कोश्चन यह फिर उसके बाद मैं जरनल आपसे कुछ कोश्चनिंग करूंगा स्टुडेंट के बिहाफ से तो आप काइंड लीजिए इंफॉमेशन देते हैं कि डूंडी कैसे स्कॉलर्शिप सबसे पहले न लुमान भाई सबसे पहले अगर मैं आपको बताओं कि स्कॉलर्शिप धोननी कैसे है पहले हमने डॉक्रमेंट ऌ Courtney प्रेशन हो सब चीजा दो बताा नहीं सब कि स्कॉलर्शिप धोननी कैसे है। स्कॉलर्शिप को डेफरेंट प्लाटफरंट धूंडी सोशल विडिया से जाएगी ठीक है या वेब साइट से धूंडी जाएगी ठीक है अब अगर आप देखते हैं तो आपके पास यानिके सबसे मुझे ग्रूप बहुत अच्छा लगता है उन लोगों ने बहुत हेल्प किया है वो पकस्तानी ग्रूप है स्कॉलर्शि जहां पे आपके और मेरे जैसे स्टूडेंट्स जो डिफरंट वो मालिक में दुनिया के डिफरंट कोनों में बैठे वे पीच्डी कर रहे है तो वहाँ पे उनकी युनिवस्टी मेजर कहीं पे उनको भो स्कॉलर्शिप पोजिशन का कहीं से कुछ पता चलता है तो वहाँ पे एक बहुत बड़ा इंफर्मेशन का जरीए वो भी है दूसरे नमबर पे हमारे पास है आप बेशक नोट कर लें तो वो डिस्क्रिप्शन में बेशक डाल दीजिएगा scholarshipdb.net तो यह scholarshipdb.net मेरे हिसाब से जो मैंने जर्श किया वो एक बहुत अच्छा प्लाटफॉर्म था जो के आपको scholarship यानि कि वो मुझे बहुत सारी वेबसाइट थी लेकिन वो मुझे सबसे अच्छी लगी जहां पर आप अपने जिस कंट्री में scholarship चाते हैं आप उसका फिल्टर लगा दें तो आपको उसी कंट्री के scholarship शो होंगे आप अपनी domain के हिसाब से अपने region के हिसाब से अपने area of interest या research area के हिसाब से आप फिल्टर फिल्टर आउट करके तो आप results को कि इतने scholarship यहां पर वेलेबल है कंट्री के हिसाब से scholarship चाहिए partial scholarship चाहिए आपको job even के चाहिए तो वो वहां से आप search out कर सकता scholarship db.net उसके बाद यॉरप की अगर हम बात करें तो यॉरेक्सिज है यॉरपा है ठीक है और अगर मैं अपनी बात करूँ तो क्योंके हम computer vn में काम कर रहे थे तो हमारा एक computer vn machine learning का एक group था जहां पर मैंने अपनी email ID दी तो जैसे ही कोई नई position announce होती थी तो मुझे email आ जाती थी तो वो बहुत ज़दा helpful होता थे कि इसी तरह हर बंदे के according जब हर बंदा अपनी domain के according कुछ ऐसे groups होंगे जहां पर वो Gmail groups होंगे जहां पर वो अपनी email को subscribe कर लेंगे तो जैसे ही कोई नई position या कोई ऐसा नया भी announcement होगी तो वो उनको मिलती रहेगी ठीक है और ये तो हैं सबसे असान तरीके क्योंकि नमान बई different universities में जाके specific department में जाके specific professors को search out करना और फिर उनके पास scholarship के लिए apply करना वो थोड different task हो जाता है ठीक है हाँ लेकिन अब इसमें थोड़ी से मेहनत लगेगी जो तरीके पहले बताये हैं वो युरक्सिस है और अपा है scholarship league है scholarship network है scholarship db.net है इंशाला उमीद है कि यहां से बहुत सरे students को कोई ना कोई direction मिल जाएगी कोई ना कोई scholarship मिल जाएगा या किसी ऐसे से contact हो जाएगा जो कि उसी domain का होगा और further वो उसको क्योंकि मैं computer science फालों को तो बहुत अच्छे से बता सकता हूँ लेकिन शायद मैं दूसरों को उस हवाले से ना बता सकता हूँ लेकिन generic सा मैं idea दे रहा हूँ कि वहां से उनको direction मिल जाएगी अच्छा यहां पे अब मेरे पास अगर मुझे approach करता है तो मैं उसको बता सकता हूँ कि हाँ भी मेरी university में या मेरे शहर में जो universities है या जिन universities के बारे में मैं जानता हूँ या जहां पर मैंने apply किया था कहां पे acceptance rate जाना है या कैसे आपने apply करना है तो अगर आप let's suppose आपने target किया Canada को आप भूल जाएं कि university की ranking क्या है भूल जो scholarship मिल रहा है that's enough ठीक है एक third world country में बैठके आपको scholarship मिल रहा है Canada का तो बस आप भूल जो सब चीजों को आप बस देखो के professor की profile अच्छी है scholarship मिल रहा है ठीक है बस that's it अब उसमें क्या होता है कि आप लिख लो के top 100 universities या top 10 to top 20 या top 50 universities in Canada अगर आप country को करने बैसे तो scholarship DB से कर सकते हैं ठीक है लेकिन मेरे देखने में नमान भाई ऐसा है कि कुछ professors थोड़ा सा कहलो के busy होने की वज़ा से वो अपनी ना लैब की announcement ही नहीं करते या वो positions की announcement ही नहीं करते या उनके पास frequently CVs आ रही होती है ठीक है candidates supply कर रहे होते तो उनको शायद वो announce करने की जरूरत ही नहीं पढ़ती कि वो announce करें कि मारे पास कोई position है या ऐसा कुछ है ठीक है तो उनको खुद से भी approach करना पड़ता ठीक है तो अब उसमें क्या है कि आप एक list बना ले 10 या 15 या 20 universities की वहां पे आप computer science department में चले जाएं ठीक है जैसे ही आप computer science department खोलेंग है या software engineering है computer VN है machine learning है speech का है language models पे काम कर रहा है blockchain है distributed learning पे काम कर रहा है split learning पे उसाई domains लिखी होती है वहां से आप professors की profiles को उठाते जाएं ठीक है उनकी email और उनका contact information उठाते जाएं और वहां पे apply करते जाएं ये आखरी है ठीक है लेकिन आप पहले scholarship db.net पे जाएं तो एक बहुत अच्छा platform है जिसके maximum scholarships हर डुमेन के scholarships announce होते रहते हैं ठीक है लेकिन अगर आप इससे भी आगे एरकसिज है यॉरपा है जो कि सिर्फ यॉरप के लि आपको लोग अप्रोश करेंगे लेकिन अगर आप अपने LinkedIn के उपर लिख लेते हैं कि मुझे इस एरिया में job चाहिए ये इस एरिया में scholarship चाहिए PhD का और अपने domain को mention कर देते हैं तो आपको जैसे ही कोई PhD position announce होगी तो आपको LinkedIn के उपर आपको notification आना start हो जेंगे कि इस एरिया में means के ये let's suppose हम लिखते हैं तोरांटो में तोरांटो में या कैनड़ा में या स्पेन में स्पेन की फ़लाँ university ने आपकी domain से एरिटेड इस domain में PhD के scholarship announce की है आपको आजेगा उसके बर पूरी description होगी email contact information कितनी positions हैं कितनी salary होगी क्या होगा उस सब कुछ mention होता लिंक ने एक बहुत अच्छा option है अच्छा प्रिशन आपनी एक नॉर्मल डी मेल का email mention कि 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 आपने कोई research proposal लिखा है तो मेरी लैब में यह आया है या मैं professor हो तो मुझे आप शेयर करो तो वह आपका research proposal का benefit उठागे खूद अपलाई करेगा या might be यह बी possibility हो सकती है कोई कहाएगा जी मैं इस उन्विश्टी में स्कॉलर्शिप आई है तो ठीक है इतनी इसकी जो है एड्मिशन फीस है वाट आवर आप दें और ये इस तरह से भी स्केम तो इसमें आपका क्या कि नुमान भी अभी इस चीज़ में ये चीज़ है कि जब भी आप किसी भी स्कॉलर्शिप पर अपलाए करोगे तो जब भी आपको वो अपलाए करवा रहा होगा तो आपको लिंक की डिरेक्शन हमेशा यूनिवस्टी की मिलेगी या किसी प्रोफेसर की मिलेगी यूनिवस्ट इमेल आईडी दी होती है ठीक है और दूसरे नमबर पे जो बंदा आपसे पैसे मांग रहा वो स्कैम कर रहा है क्योंकि आपने जो भी पेमन्ट करनी है वो युनिवरस्टी के अकाउंट में करनी है ठीक है और वो online payment होगी वो university की website पे और वो सब चीज़े होगी आपने किसी बंदे को directly किसी भी medium के तरूप ऐसे नहीं भिजवाने उसके account में आज़ा को युनिवस्टी के account में भिज़ा है आप admission fees की बात करे है जो 50 या है अब नमान भी यह होता है कि जब आप scholarship के लिए देख रहे हो तो आपको किसी fees की कोई जरूरत नहीं होती पहले तो आपने गुज़रना है applying के phase से सबसे पहले अपने professor सर्च करना है अब वो आप scholarship db से सर्च कर लें आपको मिल जाता है scholarship network से मिल जाता है या आपको अपने professors की खुझ से profile सर्च करने से अपनी domain और align करके वहाँ पे मिल जाता है कि यार इस professor की domain सर्च कर रही है मैंने let's suppose यहाँ पे Canada में बात करते है University of Waterloo की बात करते है University of Waterloo में apply करना अच्छा मैं chemistry department का हूँ अच्छा उसमें chemistry department है analytical chemistry है okay analytical chemistry में यह professor है ठीक है इसको मैंने apply करना उसको पास apply कर दोगे वो interview होगा आपकी CVS देखेगा अगर आप accept हो जाते हो सबसे पहले आपको मिलेगी acceptance acceptance के मिलने के बाद जो next step होता है आपको आपने university के लिए admission के लिए admission के लिए apply करना admission processing fees देनी है जो कि round about होगी 150 से 250 डॉलर्स ठीक है 150 से 250 डॉलर्स कोई इतनी ज्यादा मौटनी होगी लेकिन वो university के अंदर admission apply करोगे university की website से करोगे किसी third बंदे के पास आपने apply नहीं करना होता professor आपको recommendation letter देगा उस recommendation की base पे आपने university में admission के लिए apply करना होता है और वहां पर mention करना होता है कि मुझे इस professor ने admission दे दिया इस domain में ठीक है तो वह आप वहां पर professor का नाम mention करते हो ठीक है और वहां पर fees pay कर देते हो तो वह automatically university का जो management system होता है admission system होता है वो professor के पास एक mail चली जाती है professor अपरूब करता है कि हाँ इस बचे को मैंने admission दिया या इस बचे को मैंने accept किया तो university आपको admission दे देती है ठीक है आपने जब apply कर रहे है उस दुरान में किसी बंदे को एक रुपया भी देने की जाना है आपका पहला खर्चा होगा admission processing fees का जो के तकरीबन जाके कोई different you know seats की different है लेकिन अगर मैं summarize करूँ तो 130 या 150 से लेके 250 dollars के roundabout होगी जो के final phase है उसके बाद आपके बस डो डो documents हो जाएंगे university का admission letter और professor का acceptance letter ठीक है वो acceptance letter में आपकी funding भी mention होगी कि इस बंदे कि लो करता हूँ इस domain में और इसको इतनी funding दूँगा सलाना ठीक है तो आप उन दोनों की base पे further आगे visa process होता है जो के आपने खुद करना होता है online website पे IRCC की website में जाके खुद से profile बनागे खुद से अपने कुछ documents prepare करके वहां पे डाल के और आपने visa apply कर दे ना होता है और वहीं पे आपने fees pay करनी होती है किसी बंदे परिंदे को online payment होनी है किसी बंदे परिंदे को third बंदा बीच में आना ही नहीं हाँ अगर कोई guide करने के लिए आता है लेकिन fees आप खुद pay करे वह आपको ये बता सकता है अच्छा next question मैं आपसे यह करूँगा कि अगर आप थोड़ा सा अपना experience share कर दें जो रेलिमेंट कैसे find की और अबिसके अपना डिटेल तो पता है लेकिन अपना experience share कर देंदें नुवान भाई मैं जब मैंने अपना master's complete किया तो उसके बाद मैं university में पढ़ा रहा था तो अचानक से मेरे कुछ friends हैं ठीके उनकी मुझे call आती के यार आप भी scholarship के लिए apply करो कि वो scholarship पर जा चुके थे मुझे call जाती है scholarship के लिए apply करें तो मैंने का के यार मैं तो पढ़ा रहा हूँ लेकि जब मैं पढ़ा रहा था university में तो मुझे feel हुआ के यार के PhD करनी पड़ेगी आज से 5 साल के बाद करूँ या अभी कर लो तो मैं तो मैं थोड़ा सा motivate हुआ मैंने अपने documents को prepare किया उन दोस्तों से help ली उनने मेरे documents को देखा analyze किया prepare करवाए तो prepare करके उसके बाद मैंने search out करना जब scholarship को start किया तो scholarship db.net मुझे personally तो रहे बहुत अच्छी लगी यूरेक्सिस से यूरपा था उसके बाद मेरे पास जो थी क्या ना मैं scholarship networks ठीक है वहाँ से ठीक है तो मुझे और और जो cvml जो हमारा एक personal परसनल तो नहीं कह सकते वो जो public group था जो मुझे email की subscription की base पे मुझे वहाँ पे email जाती थी तो जहाँ पे भी scholarship मुझे मिलती थी नुवान भी मैं daily basis पे शुरू में scholarship ढोना बहुत मुश्किल होता था लेकिन एक हफ़ता जब गुजरा के बाद मैंने अपनी routine को नहीं change होने दिया मैंने एक हफ़ता गुजरने के बाद अब ये situation आगी थी कि मैं 15-20 मिनट में 3-4 अच्छे professors या अच्छे scholarship ढूंके उनके पास apply करके और मैं सो जाता था रात को daily basis daily basis की ये routine थी के बजाए के मैं उस टाइम अपना social media कोई भी अपराउंड यूज़ करता तो बेहतर ये था कि मैं आदा घंटा घंटा लगा के कुछ अच्छे professors ढूंके उनके उनके पास अपनी CVs को करके mention तो वहाँ पे मैं कर लेता था फिर मुझे पता चला कि कुछ students से कुछ professors की profiles को सर्च किया ठीक है तो जो मेरी domain से reacted थे तो मैंने उनके पास भी apply करना start किया ठीक है तो उनके पास भी apply करना start किया वो मिले जुले response आते गए फिर मुझे यॉरप से सबसे पहला जो response आया था वो मुझे उदर से आया था Amsterdam से Amsterdam से उसके बाद फिर मुझे लेक्जंबर्ग से आया ठीक है उसके बाद फिर मुझे कतर से आया फिर दुबई से आया हमद बिन खलीफा कतर से पिर दुबई से आया उसके बाद फिर मुझे ये कैनड़ा के एक professor जिसके बाद मैं अभी काम करूँ इनका रिस्पॉंस आ गया उसके बाद फिर मुझे मुझे यानि कि पहला दफ़ा जब रिस्पॉंस आया तो बड़ा पचान था और बड़ा नर्विस था जब इन्ट्वियू क्या होगा बड़े मुश्किल होगी होगा लेकिन आज सच हुआ आपके साथ मेरा फिर एक स्पेइन में एक जगा पे मुझे मैरी क्यूरी का भी आप्शन मिला थीक है मैंने अमेरिका अपलाए गया था तो फ्रैंक्ली स्पीकिंग वहां से मुझे कोई रिस्पॉंस नहीं आया तो बहुत सारी ऐसी जगह थी जहां से रिस्पॉंस भी नहीं आया तो रौन अबाउट कहलें कि मैंने 60 मैंने एक दिन काउंट कर रहा था 56 तो 60 प्लेसे ऐसी थी जहां पर मैंने अपलाएंगिया था कतर का था फाइनल मेरे पास तीन या चार आप्शन थे तीन कैनाड़ा से थे एक कतर से था और एक मेरे पास स्पेन से था तो आखिर पे मैंने यह डिसाइड किया कि मैंने यहां पर जॉइन करना है क्योंकि इस professor के साथ मेरा वीजर तक अपलाय करता था बाकी professors के साथ पर यह ना के वो बहतर था कि इसी के साथ continue करता औो बाकी जह ते कतर और मैं कतर को फिर निए थोड़ा सा priorities में Canada आ गया और दूसरे लाइपोर पूर स्पैन था लेकिं स्पैन का पिर यह था कि मुझे वीजा दुबारा से प्रॉसेस करना पड़ना था और मेरी ये चीज़े प्रॉसेस हो चुकी थी और वो प्रॉसेस दुबारा फिर लंबा था तो कुछ इन वजुहात की वज़ा से बस फिर मैं उदर नहीं जा सका तो ये टोटल होल जर्नी थी लेकिन मैंने कॉंसिस्टेंसी से और एक डेली बेसिस पे सबसे पहले डॉक्रमेंट्स प्रिपेर करने पे टाइम लगाया उसके बाद अप्लाए करने पे तो पंदराब्रीस मिन आदा घंटा लगता होगा वो इतना टाइम नहीं लगता तो एक रस्ता बना दिया तो हम यहां पर है अच्छा नेक्स कॉश्टन ठीक होगा है मैंने कुश्टन समप किये वे थे सारी बातें हम लोग कर चुके हैं जिन स्टूडेंट्स ने ये वीडियो देख लिए हो सारा कुछ समच चुके होंगे फिर भी कोश्टन ये है कि मुझे ये बताएं पीएच्डी और मास्टर्स की स्कॉलर्शिप लेना इजी है या मुश्किल किसी भी कंट्री को देख लें स्पेशली कैनाडा की तरफ अगर बात करें अच्छा मैं अगर जानी कि सबसे असान जो है वो है पीएच्डी का थीक है सबसे असान पीएच्डी का है क्योंकि जैसे हम सबसे पहली विडियो में शाइद बता चुके थे कि पीएच्डी का स्कॉलर्शिप पूरी दुनिया में जहांवे भी होता है थीक है अगर अगर स्पेशली कैनाडा या बाकी पूरी दुनिया की बात करते हैं PhD का जो स्कॉलर्शिप है वो मेरा कहल 98% मैं कहूंगा तो वो 100% कवर्ड करता है आपकी लिविंग को, आपके खाने, पीने को और आपकी सब चीजों को ठीक है तो PhD का comparatively competition भी होता है definite बात है लेकिन आपने master's में कुछ न कुछ किया होता है प्रफाइल हो आपकी कहलें कुछ न कुछ न कुछ वो नुमान भी कि जिस तरह मैंने आपको पहले बताया है पहली वीडियोस में कि आपको अपनी चीजों को present करने का तरीका होना चाहिए ठीक है न तो वो प्रफाइल वो चीज़े खुद ही सट हो जाएंगी खुद ही बन जाएंगी तो वो उसकी बैसे आपको मोटिवेशन आप कह रहेंगे यह यह मोटिवेशन है या जिस वैसे ही बिल्कुल बिल्कुल ठीक और दूसरे नहीं मास्टर्स का आ जाता है मास्टर्स का भी अभी यॉरप की शाद कुछ ऐसी कंट्रीज हैं जो के मास्टर्स वालों को भी प्री में यह निके उनके मास्टर्स में अमुमन कुछ नहीं होता है कोई भी यह जर्मिनी की या रासमस है या और भी स्कॉलर्शिप्स है बहुत सारी है पीस देंगे तो जा सकते हैं अम्रबाइद वो थोड़ी सी struggle एक महीना अगर लेट चले जाएंगे या छे महीने लेट चले जाएंगे और फ्री में चले जाएंगे वो बहतर है अगर पाक्सितानी कोई 48-50-60 लाक करप्या लगा गया जाएंगे तो वो बेतर है तो मेरा ख्याल वो वो वोzinho मिसडाइड होते है ठी KIM futures है और दूसरे लोगों से कहलो कि inspired होते है वो online videos को देखके और वो छीजों को देखके वो reality को नहींचे थोड़ी सी मेहनद थोड़ी सी मेहनद मेरा भी recently एक दोस्त है तो अस्टेलिया गया है, मैं उसको बहुत रिक्वेस्ट की, वो मास्टर्स के लिए गया है, मैंने उसको बहुत रिक्वेस्ट की, मैंने का यार कि अभी हम इस फील्ड में हैं, मेरे पास यूरिस्टी है, यह हमें डिफरेंट प्रफेसर्स हैं, जिनकी प्रफाइल्स का मुझ scholarship कैसे मिलेगा मैंने कुछ किया नहीं है यह वो है मैं अपनी चीजों को कैसे बनाऊंगा motivation कैसे लिखूँगा मैंने का मैंने उसको बहुत convince किया अभी भी जो मेरे बाती दोस्त हैं मैं बहुत convince करता हूँ लेकिन बस फिर अब हर बंदे की अपनी priorities होती है कुछ लोग कहते हैं कि मारवाइप पैसा है तो हम पूछ कर सकते हैं तो बस मैक्सिमुम लोग कोशिश करते हैं कि पैसा लगाएं बैचलर्स के लिए मैं कहता हूँ कि पैसे लगते हैं बिलकुल लगते हैं लेकिन master's के लिए और PhD के लिए मेरा ख्याला हूँ को पैसे लगा के करता है तो मेरे हिसाब से वो मुनासिब नहीं है या मैं उसको क्या कहूं कि वो थोड़ी से मेहनत नहीं करना चाते हैं और बस पैसा लगा के पाफी फस जाते हैं जो इस तरह से आते हैं पिर उनके लिए सर्वाइब करना बहुत मुश्किल होगा था यहां पर मैंने बिल्कु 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 ऐसा ही तो वैसे आपसे ठीक है यह सारी चीज़ आपने डिसकेस किये वैसे आप आपकी वैसे मोटिवेशन के है नॉर्मली जो स्टुडेंट्स के लिए मोटिवेशन यह सजेशन आप एक समप करना चाहेंगे क्या स्टुडेंट्स को देंगे ओके मोटिवेशन मोटिवेशन की अगर हम बात करते हैं तो मोटिवेशन सबसे बड़ी मोटिवेशन है अच्छा लाइफस्टाइल ठीक है एक peaceful environment बहुत सारी motivations हो सकती है ठीक है एक अच्छी profile एक अच्छे मुल्क की degree एक अच्छी profile आप उस degree को लेने के बाद आप कहले है जो आप जिस research में आप involved होते हैं अभी recently वो latest चीज़ों पर होती है जी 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 एक अच्छा research environment latest latest research ठीक है उसके बाद industrial collaboration ठीक है आपकी industries के साथ collaboration होती है आपको पता चलता है actual में latest research कौन सी और ये किस field में कौन सी research हो रही है collaboration होती है नई चीज़ों का पता चलता है उसके बाद आपको practical work का पता चलता है ठीक है कि आप industries में जाते हो industrial meetings ہوتی ہیں उनके साथ आप collaboration करते हो तो आपको उन चीजों का पता चलता है ठीक है और आपकी एक अच्छी research publication एक अच्छी research profile बनने के साथ जिसके बाद आप अगर आप पाकिस्तान में दुनिया के किसी भी कौने में जा के एक अच्छी जॉब ले सकते हैं ठीक है सबसे पहली academic वो यह हो गई उसके बाद अगर हम दूसरी साइड बे चले जाते हैं तो यहां पे आते हो motivation यह है कि आपको पढ़ने के पैसे मिल रहे है पैसे इतने मिल रहे है सबसे बड़ी motivation आपको पैसे भी तो रहे है ठीक है पढ़ने के पढ़ने के यहार पैसे मिल रहे है laptop आपको professor देता है आपको screen professor देगा laptop देगा, cabin देगा office देगा, सब कुछ देने के बाद उसके बाद फिर पैसे भी दे रहे है और आपने अपना काम करना है आपने अपना काम means कि आप अपने thesis का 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 म, अपनी रिसर्च का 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 म, अपनी profile को बना रहे हो ना, मेहनत कर रहे हो अपनी profile को बना रहे हो एक सबसे बड़ी motivation कि आपको अपना काम करने के पैसे मिल रहे हैं, ठीक है, और thesis number पर ये है कि अच्छा lifestyle मिल जाता है, peaceful environment मिल जाता है, और मैं अगर किसी आद तक ये कहूँगा तो वो भी कम नहीं होगा कि आपको financially भी थोड़ी सी sport हो जाती है, थोड़ी सी ने कामिसरी sport हो जाती है, वो आप मेरे साथ agree करेंगे, financially भी sport हो जाती है, कि आप अपनी family को और इन चीजों को sport कर सकते हैं, ठीक है, और add then, यानि कि आप यहां पर job करना चाहें, तो definite बात है कि उनके लिए, यहां पर बहुत अच्छी opportunities होती है, ठीक है, तो उनकी respect की जाती है, पड़े लिखे लोगों की, या उनके तक बहुत highly paid jobs होती है, तो definite बात है, और Canada, अगर हम Canada कोई लोग क्यों choose करें, तो उसकी एक बहुत बड़ी वज C's की वज़ासे कुछ लोग like करते हैं कि आप हमेले हैं, यहां पर काम करना चाहते हैं, और कुछ लोग है कि यहीं पर ही Canada कोई अपना घर बना लेते हैं, अब जरी बात है कि वो फिर उनके लिए कच्छी, क्योंकि job opportunities अच्छी है, तो definite बात है, कुछ लोग यहां पर भी रह जाना चाहते हैं, तो यहां पर Canada को लोग क्यों like करते हैं, सिरफ फ्रेंडली immigration policies की वज़ासे, कि इनकी immigration policies थोड़ी सी friendly है, बाक्कियों की निस्पत, इस वज़ासे, यहां पर पड़े लिखे बंदे की कदर है, तो इस वज़ासे यहां पर थोड़ा सा मुझे लगता है, आप sport करते हैं और scholarship की point of view से देखते हैं, मतलब, self पे, अगर PhD की बात करें, मैं PhD master's और bachelor's की बात करता हूँ, ठीक है, PhD की अगर आप बात करते हैं, तो मैं अगर यह कहूँगा नुमान भई, तो गलत ना होगा, कि वो बंदा बेवकूफ होगा, कि जो यॉरप में, कैनड़ में, अमेरिका में, किसी मिल्ट में self finance पे PhD के लिए जाता है, उसको मैं बेवकूफ कह सकता हूँ, उसके लावा मेरे पास कोई ऐसा sophisticated word नहीं था, कि मैं उसको यही समझता हूँ, ठीक है, हाँ अगर master's की बात करते हो, तो master's में 20 scholarship मिल जाते हैं, ठीक है, कोशिश की जा सकती ह यहां पे कहलो के 50 या 60% scholarship मिलने के और 40% ना मिलने के भी chances होते हैं, ठीक है, तो master's में अगर को scholarship पे self पे आता है, तो किसी हद तक कह सकते हो कि वो considerable है, कि दो साल की degree है, ठीक है, वो पहुंचते ही और यहां पे अभी चीज़ोंगा पता होता है, और वो निकल जाती है, पहले साल की fees दे के आते हो, दूसरे साल की fees आपकी सीना किसी तरह ही कठी कर लेते हो, या आप दूसरी fees दे के और अपना, जैसे ही master's खतम होता है, को जाब पे होते हो, तो आप वो अपनी जो investment की होती है, उसको payback कर सकते हो, लेकिन मैं, यानि कि फिर भी यह सजज़ेस करूँग अगर scholarship को ज़रूर एक दफा देख लें, अगर दो तीन मां लगाके, अगर नहीं मिलता, या आपको नहीं पता चल रहा, किसी की help ले लें, फिर भी नहीं पता चल रहा, तो फिर अगर आप जाना चाहते हैं, तो वह आपकी मर्जी है, लेकिन कम उसकम, master's बालों को भी मैं जिन लोगों के पास तो इतना पैसा है, कि वो यहां पे आके रहना, खाना, पीना, फीसे को अफोर्ड कर सकते हैं, no doubt, मेरे कहने से को रुकने नहीं वाला, लेकिन वो अगर आना चाहते हैं, तो most welcome उनके लिए तो कोई मसला नहीं है, ठीक है, अगर किसी पाद पैसा है, वो खर्च करना चाहता है, अच्छी एजूकेशन लेना चाहता है, और वो अपना रहायश खाना, पीना, फीसे, सब कुछ अफोर्ड कर सकता है, तो definitely उसको आना चाहिए, मैं कभी नहीं कहूंगा, एक अच्छे इदारे में, या अच्छी जगा पे पढ़ने में, कोई कबाहत या कोई चीज नहीं है, ठीक है, वो अगर आला चाहता है, तो बहुत जबदस्त है, लेकिन देखा दाखी कुछ ऐसे लोग जो अपने घरों को गिर्वी रखके, और अपने घरों को बेच के, और अपने रकबों को बेच के, और उन सूरतों में बैचलर्स पे आना चाहते ह तो मैं उन से रिक्वेस्ट यही करूँगा कि भाई, बैचलर्स अपने होम कंट्री से किसी भी अच्छे इदारे से कर लो, चार साल का बैचलर्स करके, किसी भी अच्छे इदारे से करके, और मास्टर्स में यहां पे आ आ जो, मास्टर्स में आ जो तो बहुत बेतर है, मैं उनके देखा दाखी जो दूसरे स्टूडेंट्स आ जाते हैं जो के अपने वारण, अपने पेरेंट्स पे, अपने बहन भाईयों पे और बाकी सब पे बर्डन बंते हैं और नमान भी उसका फिर सिर्फ यह नहीं होता कि वो स्टूडेंट्स यहां पे आके बैचलर्स में बैस होती है, वहां पे आपकी बैस बन रही होती है, तो अगर आप अपनी बैस को बिगाड़ दोगे, यहां पे आके उस ताइम काम पे जा रहे हो, उच्छा यार असाइनमेंट छोड़ दो, यार मेरा काम बीजी है, चोड़ किसी और कॉलेज में कनवर्ट करा लो, आपकी बैस ही नहीं बनेगी ना, तो आप पूरी जिंदगी एक तो बैसलेज ही रहे होगी यहां पे, ठीक है, आप कोई जॉब कर लोगे, यहां पे मिल जाएगी, ठीक है, लेकिन आपका बैसलेज वो बैस वाला बैसलेज नहीं होगा, ठीक है ना, उसकी बैस कोई स्ट्रॉंग बेस नहीं कह सकते हैं ठीक है हाँ कोई अपने खरचे पर या उस चीज़ पर आ रहा है तो वो definite बात है वो अपनी studies को और चीज़ को पुरा time दे पाएगा लेकिन अगर हम बात करते हैं कि कुछ ऐसे students की जो के यहां पर आके और बो करना चाते हैं जॉब भी करें और पढ़ें भी फीसें भी कटी करनी हैं घर भी भेजने हैं और अपना भी manage करना है यहां पर तो मैं उनको recommend नहीं करूंगा हाँ अगर आपके पास को scholarship या आपने कोई अपने inter-level में इतना अचा gold medalist हो या आप कोई ऐसे students हो ठीक है या आपने कोई social activity या extra curricular activities में कोई इतना अचा perform किया तो आप एक डिफ़ा scholarship का try कर लो हो जाता है scholarship मिल जाते हैं लेकिन जो बाकी students है मैं यह recommend करूंगा आप बैचलर्स अपने मुल्क में करें ठीक किसी अच्छा इदारे से करें और master's में बेशकाज है master's में scholarship भी मिल जाता है और अगर partially पे आजाते हैं फुली पे आजाते हैं यह sales के भी आजाते हैं तो master's का दो साल का pro plan है इतना problem नहीं होता है ठीक हो गया अच्छा मेरा next question इसके बाद यह है कि publications की importance कितनी है publication अगर हम बात करते हैं PhD के master's और bachelor's के लिए तो जरूरी नहीं है master's के लिए तो इतनी जरूरी नहीं है अगर हो जाए तो बेतर है ठीक है लेकिन अगर हम PhD के बात करते हैं तो सबसे पहली recommendation मेरी यह है कि publication होनी चाहिए ठीक है कोई conference है कोई journal है कुछ भी आपके पास कुई letter है कुछ कुछ भी वो होना चाहिए ठीक है तो पहली recommendation तो यह है कि एक हो दो हो तीन हो होने चाहिए ठीक है नहीं भी है इतना matter नहीं करता आपके पास publications होनी चाहिए आपने पुछ ना कुछ आपकी contribution होती है उसमें आप review कर रहे होते हो paper को या उसको technically देख रहे होते हो या उसमें कुछ ना कुछ पार्टिस्पेट कर रहे होते हो तो इस वज़ा से आपकी कुछ ना कुछ contribution होती है ठीक है और ना होने से 90 अगर नहीं है तो अगर थार्ड आथर हो तो comments का mention तो करो ना यार कि मैं author हूँ submit करके अपनी cv मेंचन करें कि मैंने ये paper submit किया और under review हूँ ठीक है ये मेरी suggestion और ये दो ही है पहले नमबर पर होनी चाहिए doesn't matter fast author, second author, third author होनी चाहिए अगर नहीं है तो अपने thesis को paper की form में convert करो कहीं ना कहीं उसको paper का format बनाओ उसको paper की तरह present करो और उसको कहीं ना कहीं जमा करवाओ उसको publish करने की कोशिश करो ठीक है जब तक publish होता है उस time तक आप लिख दूँ अंडर review है आप apply कर सकते हैं एक section एड़ हो जएगा कम अज़ कम जी अच्छा जो master student है उनके लिए thesis और course work की हम बात कर चुके हैं इन दोनों का difference अगर आप PhD scholarship डोन रहे हैं ठीक है पर publication नहीं है उसको आप साइट पर रखे एक बंदे ने master किया है course work के साथ एक ने thesis के साथ क्या course work वाला PhD को apply कर सकता है या उसको सोचना भी चाहिए यही सारे factors अगर देखें अब नुमान भाई course work वाले को definitely apply करना चाहिए apply जिसकी opportunity बनती है उसको apply जरूर करना चाहिए ठीक है उसके पास master's है उसको apply जरूर करना च चाहिए ठीक है तो sometimes कुछ universities की पाक्स्तान में तो वो एक होती है कि एक बंदे ने अगर course work based master's किया तो उसको PhD में शायद admission ही नहीं नहीं देते है ठीक है तो लेकिन अगर उसने thesis किया तो लेकिन मेरा खाल यहां पे ऐसी कोई convention नहीं है ठीक है लेकिन उस बंदेरे में add the end य प्यूरिफाय हो गई होगी ठीक है और उसने जो course पड़े होगे उनके दरम्यान में कुछ project और कुछ ऐसा चीज़े की होगी ठीक है कि वो उन चीजों को mention करके ठीक है और अपने उस courses की basis पे उसको चाहिए कि वो courses master's में अच्छे उठाया अगर कोई master's based करना चाहता है ठीक का कोई course उठा ले वो computer VN पढ़ ले वो artificial intelligence को पढ़ लेता है वो natural language processing को अपनी domain को एक तरफ रखे न पर यह नहो कि उसने पहले semester में एक networking का subject उठाया था एक distributed systems का उठाया था एक network security का उठाया था एक machine learning उठाया था दूसरे semester में उसने एक wireless sensor network का उठा लिया ठीक है और एक strategic web या web designing का एक course उठा लिया तो कम अज़ कम अज़ कम अपनी domain को वो सीधा रखेगा कि वो उसके पर skill set इतना होगा और उसके जो definite बात है जो course based masters होंगे उसमें इतने को projects करके या इतना skill set उसका होगा कि वो कम अज़ कम apply कर सकता है या वो अपनी चीज़ों को लिख सकता है तो उसमें एक ही उनके लिए tip है कि का मज़ा अपने course जो हो गो align करना है ठीक हो गया अब इसके बाद जो है मेरा next question मेरा next question था कि जो scholarship actual में time कितना लेती है let's suppose कि अगर आपने plan किया है और आपने mind बना लिया है कि मैंने scholarship पे जाना है scholarship लेनी है तो यह तो नहीं possible कि आज आप कितना चाहिए और time कितना लेती है तो बेहतर यह है कि जितना time लगाना ना documents पे एक दफ़ा लगा ले तीक है आप 15 दिन 20 दिन एक माँ जितना भी लगाना वो आप पे डिपेंड करता है अपनी CV पे motivation लेटर, cover लेटर पे जितना time लगा सकते हैं लगा ले इधर documents प्रिपेर हो जाएं ठीक है क्योंकि कुछ लोग होते हैं को documents को इतना अच्छा प्रिपेर नहीं कि किया होता उनना वो apply करना start कर देते है ठीक है उसके बाद यार वहां से reject हो गया तो उसके बाद फिर वो अपनी CV किसी को बेजते हैं मैं जे rejections आ रही है या अब reply नहीं आता और वो फिर बाद में अपने documents को set कर रहे होते हैं तो मेरी ये recommendation है या messages करूंगा सबसे पहले documents को अच्छी तरह prepare कर लें ठीक है जितना अच्छा prepare करेंगे उसके बाद apply का process जब start होता है आप apply करना start करेंगे तो उसमें क्या होगा कि अब ये depend करता है कि आप अपनी फील्ड से रेड़े इसमें दो तीन चीज़ें depend करती है कुछ lucky basis पर भी होता है ठीक है और दूसरे number पर आपने कितना closely जाके उसके उपर effort put किये कि अपनी research से related कोई बंदा या बंदी को ढूंडा है जो कि scholarship offer कर रहा है ठीक है अब इस पर भी depend करता है कि आपने मेहनत कितनी की है scholarship को कैसे ढूंडते हो कौन से keywords को आप search करते हो अपनी domain से related तो जानी कि मैं तो यही कोई को कि वो depend करता है कि आप कैसे search करते है scholarship ठीक है तो अगर आप अच्छी तरह सर्च करते हो scholarship पर match कर रही है profile ठीक है तो लगे रहें ठीक है अगर मैं अपना experience share करता हूं तो मुझे एक माह के अंदर जानी कि एक से तेड़ माह के अंदर acceptance और इस होना start हो गई ठीक है पहले पंदरा एक दिन के बाद तो कुछ भी नहीं हुआ था पहले पंदरा अठारा दिन तो कुछ भी नहीं हुआ था उसके बाद कुछ reply आना start हुए कुछ rejection start हुए उसके बाद पिर introduce की call और this and that जे अच्छा जबर दस्त हो गया next मुझे यह बता है कि कि इसमें man process क्या होना चाहिए एक person या candidate है वो अगर revealing है तो उससे चीज़ों को अपने mind पर अपना चाहिए और क्या चीज़ें follow करनी चाहिए apply करने के लिए consistency एक ही चीज़ है consistency serious हो जाए ठीक है spirit of अगर कोई दो माँ या तीन माँ consistency से कुछ नहीं किया life में छोड़ दो या छोड़ दो बहाने बनाना वो चीज़ें करना छोड़ दो life में कुछ नहीं किया कोई बात नहीं तीन माँ अपने आपको दे दो ठीक है इंशाला पूरी जिंदगी के लिए आपकी ट्रैक पर चड़ जोगे आपकी life सेट हो जाएगी ठीक है तीन माँ ठीक है उसमें क्या है कि अपनी profile को सेट करो अपने social media handlers को सेट करो ठीक है अपने documents को prepare करो अपने skill set को improve करो ठीक है और consistency ठकना नहीं है reject होते हो कोई बात नही जाए पैसे लगरे नहीं लगरे ना अपनी जौब करते हो शाम को घंटा के लगा लोगे तो क्या है कही न कहीं पर जौब कर रहे हो ना शाम को घंटा लगा लो तो क्या है अब इसके नहीं कहत geen jobudo के बा Videos प्रेट करो उस पर टाइम लगेगा ठीक है मुश्किल होगी जौ वो नहीं आएगा यह इसी चीज़ में तो कॉंसिस्टेंट रहना है दिल नहीं छोड़ना कॉंसिस्टेंस कोई नहीं पॉइंट से वो भी इंप्रूब करने जब नहीं आप जॉब डूंड होगे यह आपको एक कहीं पर नज़र आता है कि यह पीजी पोजिशन अवेलेबल आ आपको लगता है कि यह चीज मेरे में है कैप कैपिविलिटी वो चीज़ में इंपॉर्टन है तो इस चीज़ पर मैं कहूंगा कि क्या नब है कि आपने वो डिस्पॉइंट नहीं हो ना कॉंसिस्टेंसी से लगे रहे ना रिजेक्ट हो जो कि क्या हो जाएगा या जॉब कर रहे हो ना कहीने जहीं पर जॉब कर रहे हो लगे हो ठीक है यह इन्शाला लग जाएगा लेकिन अगर आप करते रहोगे तो मैं गरंटी देता हूं कि एक बंदा अगर लगा रहेगा लाइफ में कुछ नहीं किया उस्कॉलर्शिप ले लेता ठीक हो गया अच्छा होती हैं जैसे मैंने इटली के अंदर भी देखा है बहुत और भी कंट्रीज होंगी कैनडा के रहेंगे जहां आपको इनिशली अप्लाइ करने के लिए कुछ योरो या कुछ डॉलर्शिप लिए भी अगर हम कैनडा की बात करते हैं तो नमान भाई यहां पे इटली की जो का यह होता है कि आपने पहले युनिश्टी में अप्लाइ कर देना युनिश्टी की फिर एक बाड़ी होती है वो आपका इंट्रिव्यू कंड़क्ट करती है तो आपने पहले अप्लाइ कर देना होता है तो वहां पे आपका खर्चा इनिशली तो और पे हो जाता है अपला जाना है जब acceptance, प्रोफेसर की acceptance मिल जाएगी तो वहाँ से खर्चा स्टार्ट होगा लेकिन वो इतना लंबा छुड़ा खर्चा नहीं है ठीक है? वहाँ से खर्चा स्टार्ट होगा, अब वहाँ से खर्चा जो स्टार्ट होगा नो मान भई वो आपका तक्रीबन मैंने आपको पहले बता चुका हूँ 150 से लेके और 250 डॉलर्स राउंड अबाउड यह नहीं कि यह है आपका अड्मिशन प्रोसेसिंग शीज है एक ही वर्टी की एक अड्मिशन देखो आपको अड्मिशन जिनका अड्मिशन आपको एकसेप्टनस मिल गई आप उसी में अड्मिशन लोगे आज यहां पर पता कि आप प्रफैसर के पास अप्लाई करने के कोई पैसे नहीं जब एक प्रफैसर आप एक उसी एक यॉरिस्टी जिस यॉरिस्टी का व्र करने अपने सिर्फ एकुट Bye औरोगे तो वह आपकी 550 के जोके तकरीबान सब्सक्राइब निकरreylin ओदियो कर रही होती है यह अगर मैं इस टाइम की बात करूँ तो 50,000 तक्रीबन पाकिस्तानी डुपीज बनते हैं हमारे यानिके उसके लिए ठीक है पहला स्टेप हो गया उसके बाद दूसरा स्टेप जो आएगा वो आपने कुछ अपने डॉकुमेंट्स प्रिपेर करोगे अपने डॉकुमेंट्स को इस चीज़े से वेरिफाय करोगे अगर आप उन भी पैसों को गिनने लग जो तो वो फिर एक लाइदा टॉपिक है वो एक लाइदा चीज़ है मूफा की कुछ पैसे होते हैं ही सी के टेस्टेशन है आई बी सी सी की टेस्टेशन है तो वो अगर कर कर रहा हूं इसके बाद जो इसके बाद खर्चा होता होता है वीजर अपलाए करना होता है स्क्राइब करने कुछ कर्चा घूकर 9518 से 230 डॉलर मुझे एक्जेक्ली अमूंट भूल के बाल टू हंडर्र प्लस है ठीक है 215 से 230 डॉलर की लगबग फीस है ठीक है कैंडीन डॉन ठीक है जो कि वीजा प्रोसेसिंग फीस है जिसमें आपके फिंगर प्रिंट्स होंगे आपकी इमेज की इमेज लिए जाएगी फिंगर प्रिंट्स और आपकी वीजा प्रोसेसिंग फीस और सब कुछ उसमें होगा ठीक होगे उसके बाद हमारे पास आजाता है नेक्स आजाता है कि आपका वीजा जब आ जाता है ठीक है जब तक आप पाक्सटान में हो आपको स्कॉलर्शिप नहीं मिलता ठीक है उनर्टिल उनलस को ऐसी सिचुएेशन या बार्डर्रीर या आचीव कलोज नहीं है टिकेट डिपेंड करता है उस टाम कितने की है 1200, 1500, 1800, 2000, 2000 डालर कितने की है, वो डिपेंड करता है ठीक है? तो उसके बाद फिर आपने जब यहां पे आना तो आपने तगरीबर 1500 से 2000 डालर यहां पे ले के आ जाते हैं उसके बाद आपकी फंडिंग स्टार्ट हो जाती जिसमें से आप वो सारे air tickets और जो आप पैसे ले के आए हो वो भी आप वे वापस भेज़ दो air tickets के भी वो सारे आप वापस भेज़ सकते हो वो कोई problem नहीं किस्सा मुक्तसर कि कम मसकम आपके पास दो से तीन लाख रुपय अगर है तो स्टार्ट यानि कि यह बाइपार्ट्स खर्च होना है पहले डिमिशन पर खर्च होंगे फिर वीजा प्रोसेसिंग खर्च होगा उसके बाद एर टिकेट होगा यानि कि वो ऐसा क्या इकलूडिड है जो आपको रिटर्ण करेंगे एर टिकेट आपको रिटर्ण करेंगे ने रिटर्ण नहीं करेंगे आपको उनने पैसे देने है ठीक है आपको फंडिंग बाडी जो होगी वो पैसे दे देगी वो पैसे आपके हैं आप उसको जला दे आप उसको खा लें आप उसको सेव कर लें आप एक साल में छे दवा पाकिस्तान जाएं आप ने उसी के अंदर मैनेज कर लेकिन वो इतनी कमाउट होती है कि आप इनिशली तोर पे जो पैसे घर से लेके आये होते हो या air tickets वाले किसी से पकड़ के आये हो या किसी से उनको वापस कर दो तो आपके पास इतने एक पैसे होते है कि आप अपना survival अच्छे से कर सकते हो अच्छा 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 तो ये I think मेरा last question था अगर आपकी कोई motivation या आपके mind में कोई ऐसी चीज़ है जो students को बताना चाहते हो तो आप बताएं अल्ला से उमीद पहले नमर पे ठीक है अल्ला से उमीद माबाप की दुआएं लेकर चलो साथ अल्ला पाक से उमीद, माबाप से दुआएं, अल्ला पाक से दुआ ठीक है और consistency hard work ठीक है बस इसके इलावा कोई चीज़ भी नहीं चाहिए कुछ नहीं चाहिए जो आप कर चुके वो तो कर चुके अब मास्टर्स तो एक बंदा कर चुक हो मास्टर्स को दुवारा तो नहीं किया जा सकता नहीं किया सकता वो सिरफ scholarship के लिए दुवारा मास्टर्स नहीं कर सकता यह नी सोच रहा कि आप नहीं कर सकते हर कोई कर सकता है बैक बैक्ष कर सकते हैं मैं एक दूगर्नमेट से किया आइट मैं चोछ भी नहीं gpa मैटर नहीं करता आप try कर सकते हैं मैं एक दो cases ऐसे भी जानतो जिनके 2.7 gpa था ठीक है 2.9 GPA था वो scholarship पे हैं अगर आपको स्किल सेट अच्छा है हाँ यह कि 2.5 से कम ना हो या मेरी रिक्मेंडेशन यह क्यों यह से कम ना हो तो बहतर है यूनिवर्स्टी इसकी रिक्वार्मेंट होगी ना कि यह इलिजीबल क्राइटेरिया है मेरा ख्याल ऐसी कोई शायद होगी लेकिन लेकिन मेरी रिक्मेंडेशन यह 3 से कम ना हो लेकिन ट्राय करने में कोई अर्ज नहीं है पैसे नहीं लग रहे ना ट्राय करने में क्या है अगर हो जाता है 2.7 वाले का तो उसके फाइदा ही है न मतलब यह आपने डरना कि यार यह अप्लाइ करूं या ना करूं दिल नहीं चोड़ना मेरे पास पुब्लीकेशन नहीं है यह जूट के बहाने मेरा जीप्या थोड़ा मेरे पास पुब्लीकेशन नहीं है स्किल सेट नहीं, स्किल सेट नहीं तो बना लो ना यार आज कर लाकवस इंटरनेट है कोई भी स्किल कर लो ओनलाइन कोर्स ले लो डीजी स्किल्ड है कोर्स से रहा है हमारे पास उसके बाज उडैमी है और भी बहुत सरे प्लैटफॉर्म्स है जहां से आप कोर्स ले के अपने स्किल सेट को डिवेलप कर लो ठीक है तीजी नहीं है, बना लो मोटिवेशन लेटर नहीं है, लिख लो हमारे पास भी नहीं था यार हमारे पास भी मोटिवेशन लेटर नहीं था सब ने लिखा है और सब को लिखना परता है मैं पाइन कोई चीज़ है अच्छा थीक है अगर वो मोटिवेटेड है वो मोटिवेटेड है ना वो अपनी जिन्दगी के बारे में सोच रहा है उसकी ड्मिशन प्रोसेसिंग फीस मैं दे दूँगा थीक है उसके उसके लिए बहुत सरे सलूशन्स है यार वो यहां पे आजाए उसके बागी जो इनिशली तोर पे खरचे हैं वो कुछ न लाएं पाक्स्तान से मैं इनिशली तोर पे दे दूँगा अगर कोई यहां पर आवाँ जाता है बाद में जब उसकी फंडिंग मिलेगी हमें रिटर्न कर देगा ठीक है ना लेकिन कोई करना तो चाहे, यह जूटे बहाने है यार, मेरे पास आइट्स नहीं है, मेरे पास पैसे नहीं है, अपलाए करने के भाई, जब आपका हो जाता है अड्मिशन, फिर पैसे लगते हैं, ठीक है, और उसके बाद मेरे पास, पलाँ, क्या ना मैं, सीवी अच्छी नह मेरे पास स्किल सेट नहीं है, स्किल ले लो ना यार, मेरे पास मेरे पास मेरा जीपी ए थोड़ा है, सब जूटे और फ्रेव के बहाने हैं, ठीक है, सब जूटे फ्रेव के बहाने हैं, बस महले में यह होता है न, फलाँ बंदा, उसका 35 लाग लगा यार, वो स्टेडिया चलागे मास मैंने विए चालीस लाख लगा वह चला गया उसका इतने लगे वह पुर्तुगाल चलागे वह आप वहां जाकर समझोगे बिल्कुल अब पहुंचोंगे तब उसको पना लगेगा यार यह गलत आया यह फास गया मैं तो रिक्मेंट करूंगा ट्राइ हर बंदे वो करना चाहिए ठीक है अपनी डॉक्मेंट्स को प्रेपर करके बगती या किस्मत या नसीब सिर्फ है सिर्फ सिर्फ कंसिस्टेंसी अल्ला पाक से दुआ करते रहो माबाप की दुआ लेते रहो ठीक है और अपनी मेहनत और कं लोगे यह वीडियो उनके लिए काफी यूसफुल रही रहेंगी जो लोग इंट्रेस्टीड हैं और यह मैं समझता हूं यह जो दो तीन सेशन हमने बनाए हैं अगर जो स्टूडेंट इनको देख लेता है तो मैंने समझता है कि उसे किसी और से कॉन्टैक करने की जूरत प स्कॉलर्शिप ले लेगा और वो बताएगा है मेरी होगी है स्कॉलर्शिप बिल्गुले से तो थेंक यू सो मच किलीम जो आपने अतना अपना टाइम निकाला मैं काफी टाइम से सोच रहा था आप से कॉन्टैक्ट करूं बढ़ आज इतनी इंफॉमेशन दे दिया आपन कोई कठा गर गे तो में भी हम एक आज सेशन और भी बना जबते हैं लेकिन वो डिपेंडन करता है किस किसम की कुईस्टैंज आते हैं क्या होता है ठीक हो गया बस दूआउं में याद रखना आप लोग ठीक हो गया ठीक हो गया